Hello students! How are you? Good! Okay! Let us start about our next topic. Our topic is cyclical fluctuation. ठीक है? Cycle चलती है ना जैसे? वैसे यह है कि fluctuation आ जाती है. Cycle का जब tire चलता है तो कैसे चलता है पैडल उसका? ऐसे चलता है ना? तो economy में भी क्या होती है? fluctuation आ जाती है. कभी up, कभी down. अब यह कैसे होता है? आपके पास दो चीज़े होती है. aggregate demand और aggregate supply. ठीक है? कभी क्या हो जाता है? आपकी demand increase हो जाती है. जोसे देखो, festival का जब season आता है, तो sweets की demand क्या होती है? बढ़ जाती है. जब winter का season आता है, तो shoes की demand, sweaters की demand हो जाती है. इसका मतलब क्या है? कभी demand जादा हो जाती है, और कभी demand कम हो जाती है. कभी raw material नहीं मिला, माल नहीं बना, तो बहुत सारी problems economy में आती रहती है. ठीक है? कभी koila नहीं मिला, कभी बिजली नहीं मिली, कुछ भी problems आ जाती है, जिसके कारण economy में up and down होते रहते हैं. जिसे हम क्या कहते है? fluctuation होना. ठीक है? अब हम इसको थोड़े से यहाँ डायरम से पढ़ेंगे. यहाँ पर आपने क्या लेना है? output. अब क्या हुआ है यहाँ पर? यह क्या है line? full employment की line. जो यह line है, इसे हम क्या कहेंगे? full employment. इसका मतलब अगर हम इस line को touch करते हैं, तो वहाँ पर अपनी इक नामे में क्या है? full employment है. मतलब जो काम करना चाहता है, उसको काम मिल जाता है. अब क्या हुआ? full employment आ गई, सब के पास पैसा पुरा हो गया, अब क्या होगा? aggregate demand बढ़ेगी. जब आपके पास पैसा आ जाता है, तो क्या करते हो? demand करते हो, कोई नई sweater, shoes, mobile phone, तो क्या करते है? demand करते हैं. demand करने से क्या आ जाता है? आपकी economy ये, आपकी demand क्या हो गई? जादा हो गई. तो क्या हो गया? economy में तेजी आ गई, boom आ गया. ठीक है? तो ये क्या हो गया? demand के बढ़ने से, ये आपकी economy की जो line है, ये कहाँ चली गई? उपर चली गई. अब क्या हो गया? demand जादा हो गई है, लेकिन supply उतनी है नहीं, तो क्या होगा? price बढ़ना शुरू हो जाएंगे. अब price जब जादा होंगे, तो क्या हम demand करेंगे? no, हम demand नहीं करेंगे. जिस चीज की जो चीज हमें 500 में मिल जाती थी, वही चीज हमें 700 में मिल रही है, तो क्या आप demand करोगे? no, इसका मतलब क्या होगा? demand कम हो जाएगी. ओर reason भी हो सकते हैं, winter आपकी चली गई है, तो क्या status की demand होगी? no, आपका देश का जो है, कुछ भी change हो गया, finance to change हो गया, जिसको economy की knowledge नहीं है, उसने proper ढंसे नहीं संभाला, economy को तो क्या हो जाएगा? आप recession की तरफ आजा होगी, ठीक है? जो आप boom से नीचे की तरफ जाते हो, उसे क्या बोलते है? recession आजाना, आप recession के बाद last point evil आ जाता है, इसे बोलते है, depression, depression क्या होता है? मं हम डिप्रेशन में आ गए है, इसका मतलब हमारी economy बहुत जादा कमजोर हो गई है, हमारे पास ना तो demand है, ना supply करने के लिए raw material है, अब क्या होगा? अब government को कुछ ना कुछ step उठाने पढ़ेंगे, हमें इस recession से निकालने के लिए, या वो foreign की वदद लेगी, बाहर की देश से help ले सकती है, कि कुछ time के लिए आप हमारी help करो, कि हमारी depression चल रही है, ठीक है? तो उनकी help से भी क्या हो सकता है, economy depression से निकल सकती है, आप कुछ वो खुद afford करेगी, कुछ बाहर के देश उनको help करेंगे, तो क्या हो जाएगा? वो recovery कर जाएगी, यहां से इस line जो ही उपर country है, इसे हम क्या बोलते है, recovery, इसका मतलब, economy में चार stages आ जाती है, first is boom, second is recession, third is depression and fourth is recovery, पर हार कंट्री में यह चार situation आपकी आएंगी ही आएंगी, चाहे जो मर्जी कंट्री हो, ठीक है? आपकी demand कभी कम हो जाएगी, कभी supply कम हो जाएगी, तो यह चार situation हर एक कंट्री को face करने बढ़ती है, ठीक है? I hope आपको यह topic clear हो गया होगा, okay, have a nice day